हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं it with sourabh singh channel। आज हमारा computer class है। तो WINDOWS 7 ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर Accessories में क्या-क्या फीचर, क्या प्रोग्राम होते हैं उसके बारे में मैं आपको बता रहा था। तो आज का क्लास है NOTEPAD के बारे में। तो प्रैक्टिकली मैं पूरा सब कुछ आपको बताऊंगा NOTEPAD के बारे में, NOTEPAD से रिलेटिव क्या है, ये किस तरह से यूज़ होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसे ओपन कैसे करेंगे। तो आपको डेस्कटॉप स्क्रीन पे जाना है, स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है और स्टार्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको ऑल प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, उसके बाद Accessories सेलेक्ट करना है और वहाँ पे आपको NOTEPAD दिख जाएगा, ठीक है। Notepad is a very basic text editor. Notepad has been a parts of Windows for very long time. और NOTEPAD देखिए बेसिक एक टेक्स्ट एडिटर है, ठीक है। टेक्स्ट एडिट के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, मतलब इसमें टेक्स्ट वगैरह लिखा जाता है और एडिट वगैरह किया जाता है। और NOTEPAD जो है विंडोज़ में बहुत पुराना फीचर है, बहुत पहले से चला आ रहा है, ठीक है। If is, if is use to write normal text, इसका यूज़ नॉर्मली टेक्स्ट लिखने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ कि इसे यूज़ कैसे करते हैं और क्या-क्या फंक्शन है। ओके, तो मैं आ चुका हूँ अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे। तो आपको करना है सबसे पहले यहाँ स्टार्ट पे क्लिक, उसके बाद सेलेक्ट करना ऑल प्रोग्राम और उसके बाद Accessories, और यहाँ देखिए आपको NOTEPAD का ऑप्शन मिल जाएगा, सेलेक्ट कर लेना NOTEPAD. जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस तरह से ये ओपन होके आपके सामने आएगा, ठीक है। और दूसरा आप क्या कर सकते हैं कि विंडोज़ प्लस आर क्लिक करेंगे तो ये देखिए रन खुलेगा। रन खुलने के बाद आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, नॉर्मली देखिए इस जगह पे आपको लिखना है NOTEPAD, आपको यहाँ सिर्फ NOTEPAD टाइप कर देना है, ठीक है। टाइप करने के बाद ओके कर देना है तो वो ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ओपन हो गया, दो दो ओपन हो चुका है। तो ये दोनों तरीके से आप इसे ओपन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ तो देखिए कुछ इस तरह का देखने को मिलेगा, ये ज़्यादा फंक्शन इसके अंदर नहीं मिलता है, तो ये, अ, बाय डिफ़ॉल्ट आपके विंडोज़ में रहता है। तो यहाँ पे देखिए इसका टाइटल जो भी नेमिंग है, मतलब अभी अनटाइटलेड लिखा हुआ है क्योंकि कोई नाम, अ, इसका हम लोगों ने नहीं दिया है। और यहाँ पे NOTEPAD इसके बारे में दिखा रहा है, ये तीनों बटन पता ही है आपको, मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और क्लोज का। इसके बाद यहाँ बीच में जो इतना बड़ा वाइट एरिया आपको दिख रहा है, ये है आपका राइटिंग एरिया। इस जगह पे आप जो भी टेक्स्ट को लिख सकते हैं, किसी भी टेक्स्ट को जो भी आपको लिखना हो। उसके बाद ऊपर में ये जो टैब दिख रहा है ये मेन्यू टैब है आपका। इसमें कुछ पांच तरह के यहाँ पे, अ, मेन्यू लिस्ट किए हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जैसे, अ, पहले तो हम लोग कुछ टेक्स्ट ले लेते हैं। ओके, तो देखिए हमने यहाँ पे कुछ टेक्स्ट अभी कॉपी कर लिए हैं। तो सबसे पहले अब मैं आपको एक एक करके फ्यूचर बता दे रहा हूँ। तो यहाँ फाइल पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इस जगह पे आपको ऑप्शन मिलता है न्यू का, ओपन का, सेव का, save as, page setup, print, इतने तरह के कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं जिस तरह से आप देख रहे हैं। तो अगर न्यू पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए ये पुराना अभी हट गया, नया खुल चुका है ये, ठीक है।
जितनी बार आप न्यू पे क्लिक करेंगे वो न्यू खुलेगा। ओपन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो कोई फाइल अगर आपको ओपन करना है NOTEPAD का, वो इसके अंदर अगर आप मान लीजिए ओपन करना चाहते हैं, जैसे अगर आपने पहले से कोई फाइल तैयार करके रखा है, जैसे देखिए यहाँ पे यहाँ पे एक फाइल है मेरा NOTEPAD का ही, क्लिक किया तो देखिए उसका डाटा इसमें ओपन हो गया, ठीक है। तो ये इस तरह से आप इसको ओपन कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा आता है सेव का, तो सेव पे क्लिक करके आप इसे सेव कर सकते हैं। जैसे ही मैंने सेव पे क्लिक किया, देखिए ये फाइल उसी जगह पे सेव हो गया क्योंकि वहाँ पे ओपन था। तो मैं एक बार बैक कर देता हूँ और हम लोग फिर से इसे ओपन करते हैं। तो देखिए NOTEPAD मेरा शॉर्टकट में आ चुका है। यहाँ पे मैं क्या करूँगा ना कि पेस्ट कर लेते हैं सबसे पहले टेक्स्ट को। देखिए अब मैं आपको सेव करता हूँ, तो यहाँ जैसे ही सेव पे हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे खुलेगा, पाथ दिखाएगा किस जगह पे आप इसे सेव करना चाहते हैं, लोकेशन पूछ रहा है और क्या नाम है। तो नेमिंग आप यहाँ जो भी डाल देंगे नेमिंग, और यहाँ पे आपको कौन सा फाइल सेव करना है वो आपका डॉट टी एक्स टी, इसका जो फाइल होता है वो डॉट टी एक्स टी होगा, ये आपको रख के सेव कर लेना। तो मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया और डेस्कटॉप पे सेलेक्ट करके मैं यहाँ सेव कर ले रहा हूँ। तो जैसे ही मैंने सेव किया, देखिए डेस्कटॉप पे ये हमारा फाइल सेव हो चुका है। मैं क्लोज करके यहाँ से ओपन करके दिखा दूँ, देखिए सेव हो चुका है, ठीक है। इसके बाद ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे सेव एज का, यानी एक ही फाइल को आप अगर फिर से और कहीं सेव करना चाहते हैं तो सेव एज करके आप किसी और जगह भी यहाँ से पाथ दिखा के इसे सेव कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन की मैं बात करूँ तो आता है पेज सेटअप का। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको पेज से रिलेटिव सेटिंग खुल के आएंगे, जिसमें सबसे पहले पेपर का साइज़ है। जैसे कि अभी लेटर यहाँ पे जो आप देख रहे हैं लेटर साइज़ सेलेक्ट किया हुआ है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और देखिए ए फोर साइज़ का पेपर भी है यहाँ पे, तो मैंने ए फोर ले लिया। तो यहाँ पे आपको प्रीव्यू करके दिखाया जा रहा है इस जगह पे, तो मैंने ए फोर साइज़ का पेपर ले लिया। और यहाँ पे सोर्स में आपका रियर पेपर फीड ही रह जाएगा। नीचे आपका पोर्ट्रेट और लैंडस्केप का ऑप्शन है, आप लैंडस्केप करेंगे तो देखिए इस तरह से पेपर आपका आएगा और पोर्ट्रेट करेंगे तो इस तरह से रहेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मार्जिन पूछता है कि आप मार्जिन कितना देना चाहते हैं। तो मार्जिन जैसे टॉप और बॉटम में देखिए एक एक इंची का, यानी ऊपर और नीचे से एक एक इंची का मेरे पास मार्जिन है, लेकिन लेफ्ट राइट में 7.5 है, 0.7.5 है, यानी 1 से 25% कम। तो देखिए इतना मार्जिन है। हम लोग यहाँ से इस मार्जिन को बढ़ा या घटा सकते हैं आसानी से। जैसे आप यहाँ पे 0 पर दे सकते हैं या फिर 2 दे सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन आ गया। मैं इस जगह पे भी आपको एक बार 2 डाल के दिखाऊँ तो देखिए इस जगह पे कितना मार्जिन आ रहा है। तो यहाँ से आप मार्जिन सेट कर सकते हैं और हेडर और फुटर पे जो भी आपको डालना हो नेम वगैरह, वो आप हेडर और फुटर पे नेमिंग कर सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद आप इस जगह पे ओके कर देंगे तो ये आपका फाइल सेव हो जाएगा। तो ये था हमारे पास पेज का सेटअप। आगे देखते हैं हम लोग प्रिंट ऑप्शन। तो देखिए अब क्या था, वो पेज सेटअप जो हम लोगों ने किया था वो अब यूज में आएगा जब हम लोग प्रिंट करते हैं। तो प्रिंट में ही आपका वो जो आता है, तो यहाँ क्या करना, जैसे प्रिंट पे आप क्लिक करोगे सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रिंटर सेलेक्ट कर लेना। ऊपर में देखिए लिस्ट खुला हुआ है, जो भी प्रिंटर है। स्टेटस अभी ऑफलाइन आ रहा है, जो प्रिंटर मैंने सेलेक्ट किया हुआ वो ऑफलाइन लिखा हुआ। आप सेलेक्ट करोगे, क्योंकि मेरे पास अभी प्रिंटर इसमें अटैच है नहीं, तो आप जब प्रिंटर अटैच रहेगा तो यहाँ पे ऑनलाइन आपका आ जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे पेज रेंज सेट कर लेना। आप एक पेज करना चाहते हैं या सब पेज, तो यहाँ पे ऑल किया हुआ है। नंबर ऑफ कॉपीज़, कितना कॉपी आप निकालना चाहते हैं वो आप यहाँ से बढ़ा या घटा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आप इसे प्रिंट कर सकते हैं। तो ये तो होगी आपका प्रिंट ऑप्शन। नेक्स्ट मैं बात कर लेता हूँ तो यहाँ एग्जिट क्या, एग्जिट पे क्लिक करेंगे तो आप NOTEPAD से बाहर चले जाएंगे। तो चलिए मैं आगे और दिखाता हूँ। अब दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं तो वो है एडिट का। एडिट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, देखिए यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन खुल के आते हैं। तो यहाँ अंडो का ऑप्शन अभी देखिए हाईलाइट नहीं है, मैं पहले कुछ चेंज कर लेता हूँ थोड़ा सा। यहाँ कुछ मैंने टाइप कर लिया। अब एडिट पर चलते हैं, देखिए अंडो आ गया है। तो अंडो करेंगे, जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे देखिए ये हट चुका। अब आपको पता है अभी आपके सामने मैंने ये वाला भी टाइप किया था, तो एक बार मैं फिर से अंडो करता हूँ तो देखिए ये फिर से आ गया है। और एक बार फिर से इसे हटाता हूँ, देखिए हट गया है, ठीक है। तो अंडो रीडो आपको पता ही है, तो ये वो चीज़ में काम में आ जाता है जिसका शॉर्ट फॉर्म है कंट्रोल जेड। आप जितनी बार कंट्रोल जेड करेंगे वो उतना बैक में आपको देखिए करता चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको दूसरा ऑप्शन बता दूं, कट का है, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है कंट्रोल एक्स। तो आप कट कर सकते हैं। जैसे कोई चीज़ मान लीजिए मैंने इसको यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट किया और एडिट में गया और यहाँ पे कट कर दिया, तो ये देखिए उतना ये कट हो गया, ठीक है। तो कंट्रोल प्लस एक्स हो जाता है कट का शॉर्टकट की। उसके बाद है कॉपी, कॉपी का की होता है कंट्रोल प्लस सी। तो जैसे मैंने यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पे कंट्रोल सी कर लेता हूँ, तो कंट्रोल सी कर लिया तो ये कॉपी हो गया। अब कंट्रोल we करूँगा तो देखिए पेस्ट हो जाएगा। तो इसी तरह यहाँ पे आपको कॉपी और paste, control C control V का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है, जो डिलीट कीबोर्ड पे हमारा डेल लिखा हुआ बटन होता है उससे आप डिलीट कर सकते हो। वो वो यहाँ पे दिख रहा है आपको, देखिए डिलीट का। ओके फ्रेंड, अगले ऑप्शन की बात करता हूँ मैं, तो एडिट में आपको जाना है और अगला ऑप्शन देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा फाइंड का। तो फाइंड अगर आपको कोई चीज़, कोई वर्ड इसमें ढूंढना है तो आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने देखिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सेटअप, एस कैपिटल था तो यहाँ पे मैं एस कैपिटल कर दिया और फाइंड टेक्स्ट पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे सेटअप हाईलाइट हो गया। मैं फिर से फाइंड टेक्स्ट करूँगा तो अब एक ही सेटअप था लिखा हुआ और सेटअप नहीं है कहीं पे, तो इसीलिए देखिए कैन नॉट फाइंड सेटअप लिख के आ रहा है मेरे पास अब, ठीक है। तो जितना यहाँ पे रहेगा वो उसको शो करता है। तो मेरे पास एक था तो ये एक शो कर दिया। अब क्या है कि यहाँ पे डाउन और अप का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो ये ऑप्शन एक्चुअल में है कि जैसे मैं अप कर दूँ तो कर्सर अगर मेरा इस एंड पे है और मैं अप किया हुआ हूँ तो देखिए मैं जैसे ही फाइंड टेक्स्ट करूँगा तो यहाँ पे वो नहीं खोज पाएगा, क्योंकि ये कर्सर से ऊपर ढूंढ रहा है, ठीक है। अगर मैं डाउन करूँ तो अब फाइंड करूँगा तो देखिए ढूंढ लेगा, ये कर्सर से नीचे कर रहा है। तो अप एंड डाउन का बेनिफिट्स आपको यही है, यही यूज़ है, ठीक है।
उसके बाद आगे चलते हैं हम, अगले ऑप्शन में बात करते हैं। तो अगला आपको मिल जाएगा ऑप्शन यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट का। अभी हम लोगों ने फाइंड किया था कंट्रोल प्लस एफ, अब है फाइंड नेक्स्ट जिसका शॉर्ट फॉर्म है, शॉर्ट की है एफ थ्री। तो फाइंड नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक किए तो देखिए यहाँ पे सेटअप आया। फिर से फाइंड नेक्स्ट हम लोग करते हैं तो अगला सेटअप देखिए ये सेलेक्ट किया, फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक किया, देखिए फिर से सेटअप आया। तो जो आप वहाँ पे फाइंड में जाके यहाँ पे जो आपने एडिट सबमिट किया था वो आपको ये दिखा रहा है। उसके बाद आता है रिप्लेस का कंट्रोल प्लस एच। तो रिप्लेस में अगर आप जाओगे तो यहाँ देखिए सेटअप हम लोगों का लिखा हुआ है। अब मैं चाहता हूँ कि इस सेटअप को मैं हेलो में रिप्लेस कर दूँ। मैंने यहाँ पे हेलो लिख दिया, फाइंड नेक्स्ट पे करेंगे हम लोग क्लिक, तो अब है नहीं तो मेरे पास यही है, तो हम लोग क्या करेंगे रिप्लेस। तो जैसे ही मैंने रिप्लेस किया तो देखिए ये रिप्लेस हो गया। अब रिप्लेस ऑल कर देंगे तो देखिए ऊपर का सेटअप अभी बाकी था, ये भी सेटअप बाकी था। मैंने रिप्लेस ऑल पे क्लिक किया, ये सारा कुछ देखिए हेलो हेलो हेलो, तीनों सेटअप को इसने हेलो में बदल दिया। तो यही है यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट करना है आपको, रिप्लेस एक एक को रिप्लेस करने के लिए या रिप्लेस ऑल सबको करने के लिए, और कैंसिल करके आप इसे बाहर आ सकते हैं। ओके फ्रेंड, तो चलिए अगले ऑप्शन की बात करते हैं। तो फिर कंट्रोल ए का ऑप्शन मिलता है हमें सेलेक्ट ऑल का। जैसे ही क्लिक करेंगे ये पूरा टेक्स्ट हमारा सेलेक्ट हो जाता है, जिसका शॉर्ट फॉर्म है कंट्रोल ए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइम एंड डेट मिलता है एफ फाइव। तो टाइम एंड डेट का मतलब क्या है, जैसे देखिए मैं यहाँ इस जगह पे कर्सर रखा हूँ, अब मैं यहाँ टाइम एंड डेट पे क्लिक कर दूंगा तो जो करंट टाइम है सिस्टम का वो टाइम दिखाएगा। जैसे अभी देखिए अभी का टाइम और अभी का डेट दिखा रहा है। तो देखिए एफ फाइव मैं जितनी बार प्रेस कर रहा हूँ उतनी बार यहाँ पे डेट टाइम वो शो कर रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। उसके बाद चलते हैं तीसरे तरफ, तीसरे ऑप्शन में, तो वो है फॉर्मेट। तो वर्ल्ड का आपको ऑप्शन मिलता है फर्स्ट वाला, इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो अभी देखिए नीचे में ये कर्सर आपका खुल के आ गया। यानी अगर आप विदाउट इंटर किए किसी चीज़ को टेक्स्ट लिख रहे हो, मान लो सपोज मैं कुछ लिखे जा रहा हूँ बट उसका पैराग्राफ मैंने चेंज नहीं किया, एक ही पैराग्राफ में लिख रहा हूँ, तो वो पूरा लंबा देखिए इस तरह से चला जाएगा, ठीक है। अगर ये ऑप्शन अनसेलेक्ट है तो। और इसको अगर मैं सेलेक्ट कर लूँ तो फिर क्या होगा, ये कर्सर उधर नहीं जाएगा, मेरा ये अप एंड डाउन का कर्सर रहेगा, जहाँ तक हमारा पेज है ये सिर्फ वहाँ तक दिखाएगा, उसके बाद का जो भी टेक्स्ट है हमारा वो नीचे की तरफ शो करेगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं तो यहाँ पे आ जाता है फॉर्मेट के अंदर फंट लिखा हुआ, इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए फंट आप इस जगह से चूज़ करेंगे, इस तरह से वो बदलता जाएगा। यहाँ पे आपको सैंपल उसका दिख रहा है। अब यहाँ रेगुलर इटालियन, बोल्ड और बोल्ड इटालियन, अगर मैं बोल्ड इटालियन करूँ तो देखिए ये बोल्ड भी हो गया और इटैलिक भी हो गया, और बोल्ड ही सिर्फ कर दूँ तो सिर्फ बोल्ड रहेगा, या इटैलिक करूँ तो सिर्फ इटैलिक रहेगा, या रेगुलर में आपका जो नॉर्मल फंट होता है वैसा रहेगा। उसके बाद साइज़ की मैं बात करूँ तो देखिए यहाँ पे साइज़ हमारे पास आठ से लेके शुरू होता है जो बहत्तर तक है। अगर आपको साइज़ और बढ़ाना है तो आप इस जगह पे क्लिक करके यहाँ पे नॉर्मली टाइप करके साइज़ बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपको नीचे कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, वेस्टर्न का, ग्रीक का, तुर्की, बेल्टिस, किस फॉर्म में आप लिखना चाह रहे हो, मतलब जो भी आप टेक्स्ट लिखोगे।
उसका फॉर्मेट कैसा रहेगा, फॉन्ट जैसे ये अभी दिख रहा है आपको, मैं यहाँ आपको करके दिखाता हूँ, समझ में आएगा। चलिए मैं एक चेंज करता हूँ तो देखिए इस तरह से, मतलब वो जिस देश का जो रिलेटिव लैंग्वेज है, जिसमें उस लैंग्वेज को जिस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है वो उस तरह से यहाँ पे शो करेगा। तो आपको यहाँ पे वेस्टर्न ही रहने देना है, आपको चेंज नहीं करना। तो इस तरह से आप यहाँ पे इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, उसका फंड चेंज कर सकते हैं, फंड स्टाइल चेंज कर सकते हैं और साइज चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, ओके करके अप्लाई कर देना। उसके बाद यहाँ आप टाइप कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट ऑप्शन यहाँ पे हम लोग को मिलता है हेल्प का। तो हेल्प के अंदर आपको पता ही है विंडोज़ का अपना हेल्प एंड सपोर्ट सेंटर खुल के आता है। तो व्यू हेल्प पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, देखिए window help and support centre खुल के आएगा। यहाँ पे आपका सारा कुछ मिल जाएगा, जैसे कि what is notepad, notepad के बारे में बता रहा, और किस तरह से इसे ओपन करेंगे, किस तरह से इसके अंदर आप फंड के स्टाइल और साइज को चेंज करेंगे, वो सारी चीज़ देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा देखने के लिए कि किस तरह से किस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं आप। और बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया है। और इसके अलावा लास्ट में हेल्प में एक और चीज़ मिल जाएगा जो कि है अबाउट NOTEPAD का ऑप्शन। तो अबाउट NOTEPAD के अंदर आपको इसका वर्जन वगैरह, कॉपीराइट वगैरह दिख जाएगा। ओके फ्रेंड, तो NOTEPAD में बस इतना ही था। मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर कोई डाउट आपके पास रहता है तो आप मुझे कमेंट करके बेशक पूछ सकते हो, मैं जवाब दूंगा। और अगर आप न्यू हैं हमारे इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल से कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके सबसे पहले। और सोशल मीडिया पे भी आप हमें फॉलो कर लें। Thank you for attend this class. Thank you friend.